फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी kalakand की रेसिपी। बहुत ही आसान रेसिपी है, आप सिर्फ 15 मिनट में घर में रखे सामानों से ही इसे तैयार कर सकते हैं। ना मावा, ना पनीर, ना ही कोई Milk पाउडर की ज़रूरत है इसमें, फिर भी बहुत ही टेस्टी बनती है। सिर्फ दो चीज़ों से बन के तैयार होती है। तो रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने एक पैन ले लिया है, उसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी ताकि दूध जले नहीं। और यहाँ 1 Litre दूध ले रही हूँ, फुल फैट क्रीम दूध है और ये मैंने पहले से उबला हुआ दूध लिया है, मलाई सहित ले रही हूँ मैं इसको। आप चाहें तो कच्चा दूध भी ले सकते हैं। फ्लेम मैंने हाई कर दी है और इसमें आने देते हैं एक उबाल और बाकी काम उसके बाद करेंगे। तो ये जब गर्म हो जाए तो इसमें से मैंने एक स्कूप निकाल लिया है एक कटोरी में, जिसमें मैंने पहले से ही केसर के कुछ धागे डाल रखे हैं। तो गरम-गरम दूध डालेंगे तो केसर जो है अपना कलर छोड़ देगा। और बाकी मैंने दूसरे बॉल में एक चम्मच चीनी ली है और इसमें भी डाल रही हूँ मैं 3 स्कूप, यानी जो हमारी कड़छी होती है सब्जी बनाने वाली, वो स्कूप लिए हैं मैंने। 3 स्कूप, अ, दूध इसमें डाल रही हूँ, गरम-गरम दूध डाल रही हूँ ताकि चीनी मेल्ट हो जाए। और इसे साइड में रख देंगे, इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। अब जो बाकी का दूध बचा है पैन में उसे मैंने गाढ़ा कर लिया है। देखिए अच्छे से रबड़ी बन गई है ये, तो काफ़ी हद तक गाढ़ा हो गया है, 1/3 रह चुका है ये। तो इसमें डालेंगे अब हम यहाँ पे चीनी, 3 टेबलस्पून चीनी मैं डाल रही हूँ। टोटल 4 टेबलस्पून चीनी ली है, एक मैंने बाउल में डाल दी थी और 3 यहाँ डाल रही हूँ। तो 1 Litre दूध के हिसाब से 4 चम्मच काफ़ी है। और अब डाल देंगे इलायची पाउडर, मैंने 3 इलायची को कूट के डाला है और जो केसर भिगोई थी हमने वो वाला दूध भी इसमें डाल देंगे। बस अब ये मिक्स कर देंगे और एक उबाल आने तक, यानी कि चीनी मेल्ट हो जाए, इतना ही हमें इसे पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि ठंडा होने पर भी ये जो रबड़ी है गाढ़ी हो जाती है। तो बस इतना ही इसे पकाएंगे, बस बॉयल आने देंगे एक, बस फिर गैस बंद कर देंगे और इसे हटा देंगे। आप चीनी दूध को उबालते वक्त भी डाल सकते हैं पहले ही, लेकिन उससे लच्छे नहीं बनते हैं। अगर आपको लच्छे वाली रबड़ी नहीं चाहिए तो आप पहले डाल सकते हैं। ये देखिए अच्छे से लच्छे बन गए हैं और गाढ़ी हो चुकी है काफ़ी। तो बस इतनी ही गाढ़ी रखनी है हमको। अब मैंने ले लिए हैं कुछ ब्रेड स्लाइसेस, वाइट वाली ली है मैंने ब्रेड, और इसके जो किनारे हैं वो हम हटा देंगे। तो अच्छे से चाकू से कट कर लें और इसे हटा दें। तो आज की जो ये kalakand मिठाई है बस ये दो ही चीज़ों से बनी है, bread और दूध। तो मैंने इसे ब्रेड kalakand का नाम दिया है, आप चाहें इसे, अ, ब्रेड की रसमलाई कह सकते हैं या डबल का मीठा, जो भी आपको पसंद हो आप इसे नाम दे सकते हैं, लेकिन जो भी है बहुत ही गज़ब की बनती है ये मिठाई। तो अब देखिए मैंने इनके किनारे हटा दिए हैं और आप इन्हें क्रम्स बना करके यूज़ कर सकते हैं किसी भी रेसिपी में। तो मैंने इस तरह का एक टिन ले लिया है, आप भी कोई बड़े सी ट्रे ले सकते हैं या जो भी आप बर्तन, लेकिन जो भी लें वो जो है स्क्वायर शेप में लें ताकि अच्छे से उसमें ब्रेड सेट हो जाए। अभी जो दूध हमने अलग से लिया था उसमें चीनी मेल्ट हो गई है, तो मैं इसमें थोड़ा सा दूध नीचे डाल रही हूँ ताकि ये ब्रेड जो है अच्छे से सेट हो जाए और ये दूध को सोक कर ले।
ये दूध हमने अलग से इसलिए रखा है ताकि ये जो दूध ब्रेड को अच्छे से सोक कर ले और ब्रेड जो है अंदर से एकदम सॉफ्ट हो जाए, जब इसे खाएँ तो सूखी सूखी ना लगे। तो ये देखिए सारी मैं इसमें काट करके सेट कर दूँगी। इस तरह से एक लेयर बना देनी है नीचे। पूरे अच्छे से कट करके जहाँ भी जगह बच रही है आप अच्छे से ब्रेड को कट करके इसको सेट कर दें। इस तरह से देखिए। और अब जो हमने रबड़ी बनाई थी वो ठंडी हो चुकी है, ये देखिए, और कितनी गाढ़ी हो गई है ठंडी होने के बाद। तो बस ये जो हमने ब्रेड बिछाई है, नीचे लेयर बनाई है, उसके ऊपर ये थोड़ी थोड़ी करके हम रबड़ी बना देंगे। तो आपका टिन जितना भी गहरा है आप उतनी लेयर बना सकते हैं। जैसे मेरा थोड़ा गहरा है तो मैं इसमें दो या तीन लेयर बनाऊंगी। अगर आपका टिन थोड़ा कम गहरा है तो आप दो लेयर भी बना सकते हैं। तो ये इस तरह से देखिए ये रबड़ी इसमें चारों तरफ अच्छे से लगा देंगे। और जो नीचे हमने दूध डाला है ना उसकी वजह से ब्रेड तो पहले ही सोक कर लेगी, तो ज़्यादा रबड़ी हमने लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये दूसरी लेयर भी मैंने लगा दी है। और अब इसमें डालेंगे फिर से थोड़ा सा दूध। तो इस तरह से आप दो तीन लेयर लगा सकते हैं, जैसे भी आपका टिन है या जो भी बर्तन या ट्रे है। ये देखिए, और बस फिर से हम रबड़ी की लेयर लगाएंगे। तो इस तरह आप दो तीन लेयर लगा सकते हैं। आप चाहें तो इसके बीच में ड्राई फ्रूट्स भी रख सकते हैं, और या फिर आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा गुलाब जल या केवड़ा वाटर की भी कुछ बूंदें छिड़क सकते हैं। और अब देखिए मैंने तीसरी लेयर भी लगा दी है ब्रेड की, और ये जो बाकी सारा जो बचा हुआ दूध है वो डाल देंगे इस पर। और जो अब जो सारी जो रबड़ी बच गई है वो सारी लगा देनी है इस पर, ताकि ऊपर की कोट एकदम गाढ़ी गाढ़ी और काफ़ी मोटी बन जाए और ये जो ब्रेड है वो सारा इसको सोक कर ले। तो देखा आपने कितनी जल्दी से फटाफट से बनके तैयार हो गई है। आप चाहें तो इसे गरम-गरम भी खा सकते हैं, आप चाहें तो इसे थोड़ा सा अच्छे से ठंडा करके थोड़ा बहुत खा सकते हैं। गर्मियों में भी आप इसे बना सकते हैं, फ्रिज में रखें और ठंडा ठंडा खाएं, इसे बहुत मज़ेदार लगती है। तो देखिए पूरी रबड़ी डाल दी है और जो केसर के धागे थे रबड़ी में मैंने वो ऊपर कर दिए हैं, और पिस्ता और कटे हुए बादाम से मैं इसे गार्निश कर रही हूँ, और थोड़ी सी गुलाब की पत्तियाँ भी डाल दूँगी मैं इसमें, जो कि बहुत ही सुंदर लगेंगी देखने में। अगर आप गुलाब का फ्लेवर इसमें डाल रहे हैं तो गुलाब की पत्ती देखने में और भी बढ़िया लगती है। तो बस अब एक क्लिंग फिल्म से या फिर किसी एल्यूमिनियम फॉइल से इसे रैप कर दें और थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रख दें। देखिए अच्छे से सेट हो गई है, हटा देते हैं इसे और इसे अब आप कट कर लें या फिर चम्मच से आप बोल्स में डाल करके ऐसे भी खा सकते हैं। मैं आज इसे कट कर रही हूँ क्योंकि मैंने इसे kalakand नाम दिया है, तो मैं kalakand की शेप में इसे काट रही हूँ, स्क्वायर शेप में। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है, बहुत ही सुंदर लग रही है, देखते ही मुंह में पानी आ जाए। और बनी भी बहुत ही बढ़िया थी, बहुत डिलीशियस बना था ये डेजर्ट, खाने में मज़ा आ गया इसका। तो अब जब भी मीठा खाने का मन हो या घर पे कोई अचानक से गेस्ट आ जाएं तो दूध और अगर ब्रेड घर पे रखी है तो आप ये रेसिपी फटाफट से बना सकते हैं। मिनटों में बनके तैयार हो जाती है और इतनी गज़ब की लगती है, यकीन मानिए आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, स्वाद भुला नहीं पाएंगे।
तो ये देखिए मैंने एक पीस निकाल लिया है, कितना ही फ्रेश, कितना जूसी, बहुत ही बढ़िया लग रहा है। पनीर और मावे का kalakand भूल जाएंगे एक बार आप ये वाला kalakand बना के खा लेंगे तो। तो ये वो मिठाई है जिसे आप किसी भी मौसम में बना के खा सकते हैं। तो प्लेट में मैंने इसे इस तरह से सर्व कर दी है। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है और खाने में भी बहुत ही डिलीशियस है। I hope recipe आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।